नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। जैसे कि सुपर टेट का Practice Set नंबर 9 हम आपको सॉल्व करा रहे हैं, तो इससे पहले Practice Set नंबर जो 9 के हमने प्रश्न देखे थे सामान्य ज्ञान और समसामयिक घटनाओं के, वो आपको साइड में आई बटन में वीडियो मिल जाएगा और कंप्लीट प्लेलिस्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी। आज हम देखेंगे तार्किक ज्ञान, सूचना तकनीकी और जीवन कौशल प्रबंधन और अभिवृत्ति पर आधारित कुल 20 प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न तार्किक ज्ञान का है कि एक व्यक्ति को दर्पण में दीवार घड़ी की तस्वीर जो है वो दिखाई देती है। तस्वीर में मिनट की सुई 12 पर है तथा घंटे की सुई 9 पर दिखाई दे रही। तो बताइए कि घड़ी में सही समय जो है वो क्या हो रहा है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। तो चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा? सही होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, 3 बजे जो है वो सही होगा। या तो आप इस समय को जो है वो एज्यूम करके भी इसको निकाल सकते हैं, जस्ट इसका अपोजिट कर दीजिए, या तो दूसरा तरीका ये हो सकता है कि 12 बजे को आधार मानकर उसमें से घटा दीजिए, तो आप 12 में से 9 घटाएंगे तो आपका 3 बजे जो है वो निकल आएगा। तो ये भी एक तरीका जो है वो हो सकता है, परंतु सबसे साधारण तरीका इसका यही होता है कि आप इसे एज्यूम करिए कि किस प्रकार से जो है ये समय बजा होगा, एक घड़ी बनाइए, उसमें जो है उसी समय को दर्शाइए और फिर जस्ट इसका अपोजिट कर दीजिए, तो आपको स्वयं ही जो है वो समझ में आ जाएगा कि किस प्रकार से जो है वो दर्पण में जो है जो समय है वो जो है वो पलट गया है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। 132 कह रहा है कि हरि को याद है कि उसके पिता का जन्मदिन 13 और 16 जून के बीच में पड़ता है, यानी कि 13 को भी नहीं पड़ता है, 16 को भी नहीं पड़ता है, इसके बीच में पड़ता है, यानी कि 14 को हो सकता है या तो 15 को हो सकता है। आगे देखते हैं प्रश्न की, जबकि उसकी बहन को याद है कि उस उनके पिता का जो जन्मदिन है वो 14 और 18 जून के बीच में होता है, यानी आप कह सकते हैं 14 यहाँ पर कह रहा था कि 14 को हो सकता है, परंतु यहाँ पर अगली शर्त में कह दिया कि 14 और 18 जून के बीच में, यानी कि 14 को भी नहीं होगा। बचा आपके पास कौन सी तारीख, 15 जून बची। आगे प्रश्न कह रहा है तो उनके पिता का जन्मदिन किस दिन होगा जिस पर दोनों सहमत होंगे, तो आप कह सकते हैं बेझिझक कि 15 जून आपका ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही हो जाएगा। जिस प्रकार से प्रश्न क्रम रहता है उसी प्रकार से आप इसको सॉल्व करते जाएंगे तो आराम से आप जो है इसे सॉल्व कर ले जाएंगे। अगला प्रश्न पासे पर आधारित है कि पासा चित्रों के आधार पर 3 की विपरीत सतह जो है आपको बतानी है। ये जो है आपका प्रश्न दे रखा है और चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। इस टाइप के प्रश्नों को करने का मैंने सबसे बढ़िया आपको तरीका बताया था कि जो भी दोनों पासे में कॉमन हो उसी सीरियल से क्लॉकवाइज में जितने भी नंबर हैं उनको लिखते जाइए, तो ऊपर नीचे जब आप लिखेंगे तो आपको अपोजिट जो है वो समझ में आ जाएगा। प्रश्न आपका क्या कह रहा था कि 3 जो है उसके विपरीत सतह कौन सी होगी, तो 3 2 1 इस प्रकार से जो है वो लिखिए, 3 2 1। इसी प्रकार इस सीरियल में देखिए तो 3 के बाद आपका 6, उसके बाद 4, यानी 3 के नीचे आप 3 ही रखिए, उसके नीचे 6, उसके नीचे 4। अब देखिए आपका 1 हो गया, दो हो गया, तीन आपका ऑलरेडी है, चार यहाँ हो गया, छः यहाँ हो गया, बचा क्या, पाँच जो है आपका बचा। यानी आप समझ गए कि तीन जो है उसके विपरीत में संख्या कौन सी होगी, तो आपकी पाँच जो है वो हो जाएगी। तो आपका ऑप्शन नंबर बी पाँच जो है वो सही हो जाएगा। I hope आप समझे होंगे। केवल आपको क्या करना है, दोनों में कॉमन संख्या ढूंढनी है और उसको क्लॉक वाइज में जो है लिखते जाना है। यहाँ से आप देखेंगे तो यहाँ से भी आप क्लॉक वाइज में जाएंगे और उसी क्रम में जो संख्या बचेगी वो जो है आपका हो जाएगा। इसी पर बेस्ड जो है जो एक और प्रश्न आता है जिसमें क्या होता है, यहाँ पर पासों की संख्या दो दे रखी है, उसमें तीन पासे की भी संख्या दे रखी होती है, तो वहाँ पर तीन में कंपैरिजन करके जो है वो निकाला जाता है। यदि आगे इस प्रकार का प्रश्न आएगा तो हम अवश्य जो है वो बताएंगे। अगला प्रश्न एक सौ चौंतीस देखते हैं। निम्नलिखित दिए गए शब्दों को अंग्रेजी के शब्दकोश के क्रम में व्यवस्थित किया गया है। आप सही विकल्प का जो है वो चयन कीजिए। नीचे जो है वो ऑप्शन दे रखे हैं और बताना इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। तो डिक्शनरी में जिस सीरियल से जैसे कि अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर से रहता है उसी प्रकार से जो है आपको छांटना है। चलिए बात करते हैं उत्तर की, कौन सा सही होगा। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग लेते हुए चलते हैं। तो देखिए एल जो है वो सभी में है, तो आपका एल से आप नहीं। सेकंड लेटर की बात करें तो यहाँ पर आई है, यहाँ पर ओ है, ए है, ओ है, ई है और यू है। तो ए बी सी डी में ए सबसे पहले आता है, एल के बाद जो ए आ रहा है ये तीन नंबर आपका सबसे पहले आएगा, जो कि आपका सभी ऑप्शन में है। यानी कि आपने ये जान लिया कि तीन जो है वो पहले नंबर पर आएगा। चेक करते हैं अन्य ऑप्शन को इसी प्रकार। तो उसके बाद आई ओ ओ ओ ए और यू, और यहाँ पर देखिए तो ई है। तो ए के बाद आपका क्या आता है, A B C D E F G H E, यानी कि दूसरे नंबर पर आपका लेटर आएगा और ई और किसी में नहीं है, यानी तीन के बाद जो है आपका छः आएगा, जो कि आपका इन दोनों ऑप्शन में दे रखा है। यानी कि आपका ऑप्शन ए कभी नहीं सही होगा, डी भी कभी सही नहीं होगा। उसके बाद देखिए तो एक आ रहा है, यानी कि तीसरे नंबर पे क्या आएगा आपका एक आएगा, जो कि आप यहाँ पर नंबरिंग भी जो है वो कर सकते हैं। उसके बाद चौथे नंबर पर दो आएगा या चार आएगा, ये केवल और केवल आपको चेक करना है। तो दो और चार इन दोनों को आप चेक कर लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा उत्तर कौन सा सही होगा। अब देखिए एल ओ दोनों में ही समान है और ए यहाँ पर एन आया, यहाँ पर ए आया, तो ए बी सी डी में आप कहेंगे ए जो है वो पहले आता है और एन जो है वो बाद में आता है, यानी कि चौथा नंबर जो है आपका पहले आएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी में पहले आया है। तो यही आपका उत्तर ऑप्शन नंबर सी जो है वो हो जाएगा। यानी तीन छः एक चार दो पाँच ये जो है आपका सही क्रम जो है वो होगा। तो आपने समझा किस प्रकार हम टाइम भी जो है वो बचा सकते हैं। आप दो ऑप्शन पहले ही काट चुके थे, उसके बाद आपको और थोड़ा सा इसमें टाइम जो है वो मिल गया। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले और लास्ट 135 प्रश्न जो कि रीजनिंग सेक्शन का है। और इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा, ताकि इसी प्रकार हम आपको अच्छे से अच्छे प्रश्न जो है वो कराते रहें। प्रश्न आपका क्या कह रहा है कि आकृति दे रखी है, उसमें आपको बताना है कितने जो है वो त्रिभुज हैं। इनका रूल रेगुलेशन भी होता है कि यदि एक ये त्रिभुज बना है उसके अंतर्गत कोई उल्टा त्रिभुज बना है तो ये कुल जो है वो पांच त्रिभुज का निर्माण जो है वो करते हैं। इसी प्रकार बहुत से रूल रेगुलेशन होते हैं, परंतु यहाँ पर हम आपको गिन के बताएंगे कि इनमें जो है वो कितने त्रिभुज होंगे। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो सही होगा कौन सा आपका, सही होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पंद्रह जो है वो आपका सही होगा।
अब देखिए किस प्रकार है, तो इसको भी हम देखते हैं। तो चलिए त्रिभुज सबसे पहले छोटे जितने भी दे रखे हैं, यानी कि सिंगल नंबर है जिसमें उनको हम गिन लेते हैं। तो एक ये आपका त्रिभुज हो जाएगा, दूसरा ये हो जाएगा, तीसरा जो है ये हो जाएगा, चौथा ये हो जाएगा, पांचवा ये हो जाएगा, छठा ये हो जाएगा, सातवां ये, आठवां ये, नवां ये और दसवां ये त्रिभुज हो जाएगा। टोटल दस त्रिभुज हो गए। देखे जो हमने सिंगल हैं। अब देखेंगे हम कि दो यानी कि जो मिल के बन रहे हैं उनको देखेंगे, तो दस अलग हम याद रखेंगे। ग्यारहवां त्रिभुज देखिए तो आप ये जो है वो बन रहा है, जो कि दो को जो है वो मिलाकर बन रहा है। ये हो गया आपका ग्यारहवां त्रिभुज। बारहवें त्रिभुज की बात करें तो ये आपका बन रहा है, आप देखिए। इसी प्रकार तेरहवें त्रिभुज को देखें तो ये जो है आपका बन रहा है, जो कि तीनों ही जो है वो दो दो को मिलाकर बन रहे हैं। और तेरहवां ती तेरह तक हमने गिने और चौदहवां जो त्रिभुज है वो देखिए बीच में सेंटर में इन तीनों को मिलाने के बाद जो बन रहा है ये आपका चौदह नंबर त्रिभुज होगा। और पंद्रह नंबर त्रिभुज होगा सबसे बाहर आउटर का, जो कि इन सभी को मिलाकर जो है वो बनेगा। तो इस प्रकार कुल पंद्रह त्रिभुज जो है उनका निर्माण होगा। तो आपका ऑप्शन पंद्रह जो है वो सही हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में जो है वो दे रखा था। चलिए बढ़ते हैं अब अपने सूचना तकनीकी यानी कि कंप्यूटर के जो है वो पांच प्रश्नों की तरफ। प्रश्न है आपका 136 की स्टैंड इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल कौन सा जो है वो है। तो चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा। बात करें उत्तर की तो आपका ऑप्शन नंबर बी टीसीपी और आईपी जो है आपका सही हो जाएगा। इसके अलावा बात करें इन दोनों की फुल फॉर्म की तो टीसीपी जो है इसकी फुल फॉर्म होती है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। इसका मतलब क्या होता है, इंटरनेट पर किसी भी प्रकार के आदान प्रदान पर जो लगने वाले नियम होते हैं। आईपी की फुल फॉर्म की बात करें तो होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। और आईपी एड्रेस आप देखते हैं, कोई भी आप जो वेब पर कंटेंट सर्च करते हैं तो उसका एक पता होता है जिसे हम आईपी एड्रेस के नाम से जो है वो जानते हैं। तो इंटरनेट प्रोटोकॉल जो है इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। अगला प्रश्न 137 कह रहा है कि उस फाइल को क्या कहते हैं जो ईमेल से जुड़ी होती है और ईमेल प्राप्त करने वाले को भेजी जाती है। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। चलिए बात करते हैं उत्तर की, कौन सा सही होगा। सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अटैचमेंट जो है वो कहते हैं। अगला प्रश्न है 138 कि मोशन पिक्चर क्लिपों को बदलने के लिए किस सॉफ्टवेयर का जो है वो प्रयोग किया जाता है। तो चार ऑप्शन है, इनको में से बताना है कौन सा जो है वो यूज़ किया जाता है। चलिए बात करते हैं उत्तर की, तो वीडियो एडिटिंग जो है वो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न हम आपसे पूछ रहे हैं, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं। इस वीडियो का आपके लिए प्रश्न है कि कंप्यूटर के मस्तिष्क को जो है वो क्या कहा जाता है, मॉनिटर, प्रिंटर, मेमोरी या सीपीयू। तो काफ़ी जो है वो अच्छा प्रश्न है और इस टाइप के प्रश्न आप बेसिक लेवल से जो है वो पढ़ के आ रहे हैं, तो I hope किसी का उत्तर गलत नहीं होगा। तो वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके अवश्य बताइएगा।
अगला और लास्ट सूचना तकनीकी यानी कि कंप्यूटर का जो है वो प्रश्न है कि सीपीयू के मुख्य घटक जो है वो कौन-कौन से होते हैं। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा सही होगा। बात करें उत्तर की तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, यानी कि कंट्रोल यूनिट भी होता है, मेमोरी भी होता है, ए एल यू यानी कि अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट भी जो है वो होता है। तो आपका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अपने जीवन कौशल प्रबंधन और अभिवृद्धि के 10 प्रश्नों पर। तो 141 प्रश्न है कि एक शिक्षक के लिए सबसे महत्वपूर्ण जो है वो क्या होता है? कक्षा में अनुशासन बनाए रखना, या समयानुवर्ती होना, या विद्यार्थियों की कठिनाइयों को दूर करना, या एक सुवक्ता होना। तो बात करें उत्तर की, आपका ऑप्शन सी बिल्कुल सही होगा, विद्यार्थियों की कठिनाइयों को दूर करना ये शिक्षक के लिए सबसे महत्वपूर्ण जो है वो होता है। अगला प्रश्न 142 कह रहा है कि एक शिक्षक विद्यार्थियों में सामाजिक मूल्यों को विकसित जो है वो कर सकता है। किस प्रकार? महान व्यक्तियों के बारे में बोलकर, अनुशासन की अनुभूति को विकसित कर, या आदर्श रूप में बर्ताव कर, या उन्हें अच्छी कहानियाँ सुनाकर। तो बात करते हैं उत्तर की, सही होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, आदर्श रूप में जो है वो बर्ताव करके और आदर्श आचरण को अपनाकर जो है छात्र भी अपना जो सामाजिक और जो नैतिक मूल्य है उसका विकास जो है वो कर सकते हैं। अगला प्रश्न 143 है कि मानवीय मूल्यों जो प्रकृति में सार्वत्रिक हैं उसके विकास का अर्थ जो है वो क्या है। तो चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा, ए, बी, सी या डी। बात कर लेते हैं उत्तर की, तो आपका ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही होगा, अंगीकरण। अगला प्रश्न 144 कह रहा है कि व्यावसायिक आचरण एवं नीति को प्रेरित करने वाला कारक कौन सा है? अनुशासन, धीरता, ईमानदारी या ये सभी। तो बात करें उत्तर की तो आपका ऑप्शन नंबर डी, ये सभी जो है वो हो जाएंगे, अनुशासन भी, धीरता भी और ईमानदारी भी। अगला प्रश्न कह रहा है कि संविधान के किस प्रावधान द्वारा अस्पृश्यता जो है उसका उन्मूलन किया गया है? अनुच्छेद 14, 21, 17 या 19। चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा। बात कर लेते हैं उत्तर की, तो सही हो जाएगा आपका अनुच्छेद 17। ये जो है वो अस्पृश्यता यानी कि छुआछूत से जो है वो संबंधित होता है, तो अस्पृश्यता का उन्मूलन जो है अनुच्छेद 17 में जो है वो है। इसके अलावा अनुच्छेद 14 की बात करें तो विधि के समक्ष समानता जो है अनुच्छेद 14 में जो है वो बताई गई है। अनुच्छेद 21 की बात करें तो प्राण और दैहिक जो स्वतंत्रता है उसका संरक्षण से संबंधित अनुच्छेद 21 में बताया गया है। इसके अलावा अनुच्छेद 19 की बात करें तो इसमें स्वतंत्रता का अधिकार जो है उसको लेकर बताया गया है। ये सभी जो है आपको भी पता होने चाहिए। अगला प्रश्न 146 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में जो है वो नहीं है। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा।
चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि समाजवादी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न एक सौ सैंतालीस कह रहा है कि दंड एक बुरी वस्तु है, उसकी अवहेलना भी की जानी चाहिए, परंतु जिस प्रकार सर्जन जो है उसका चाकू शरीर के सड़ाव को दूर करने के लिए आवश्यक है, उसी भांति मानव की दुर्बलताओं को दूर करने के लिए दंड भी जो है वो आवश्यक है। अतः जिस प्रकार राज्य एक आवश्यक बुराई है, उसी भांति दंड भी एक आवश्यक बुराई है, जिसको हम, जिसको हमें जो है वो अपनाना पड़ता है। ये कथन जो है वो किसका था? चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। बात करें उत्तर की तो आपका ऑप्शन ए पी रेन जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 148 कह रहा है कि एक शिक्षक को साधन संपन्न होना चाहिए, इसका क्या अर्थ होता है? उसके पर, पास पर्याप्त धन संपदा होना चाहिए, आप कहेंगे बिल्कुल नहीं। उनका अधिकारियों के उच्च स्तर से संपर्क होना चाहिए, आप कहेंगे बिल्कुल नहीं। उनके अपने विद्यार्थियों की जो समस्याएं हैं उनको हल करने का पर्याप्त ज्ञान जो है वो होना चाहिए, आप कहेंगे हो सकता है। विद्यार्थियों के बीच उनकी प्रसिद्धि होनी चाहिए, आप कहेंगे बिल्कुल नहीं। तो आपका ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही होगा, उनको अपने विद्यार्थियों की समस्याओं को हल करने का पर्याप्त ज्ञान जो है वो होना चाहिए। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न 149 की कि परामर्श पारस्परिक रूप से सीखने की प्रक्रिया है, ये परिभाषा जो है वो किसकी जो है वो है? तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। बात करें उत्तर की तो रूथ स्ट्रैंग जो है वो सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। बात करते हैं अगले और इस वीडियो के लास्ट प्रश्न की, क्योंकि कुल हमारे 20 प्रश्न इसी के साथ समाप्त हो जाएंगे और सेट भी जो है हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा। प्रश्न है कि किसी कक्षा में जो शिक्षक है उसकी भूमिका है समय सारणी का कठोरता से पालन कराना, आप कहेंगे बिल्कुल नहीं। सीखने की विश्वसनीय स्थितियां जुटाना और जो शिक्षार्थी हैं उनको स्वतंत्र चिंतन की सुविधा देना, आप कहेंगे बिल्कुल हो सकता है। अपने ज्ञान से जो शिक्षार्थी हैं उनको परिपूर्ण करना और उन्हें परीक्षा के लिए तैयार करना, एनसीएफ में इसको बिल्कुल नकारा जाता है। सीधे तरीके से ज्ञान पहुंचाना और शिक्षार्थियों को सही उत्तरों के लिए तैयार करना, ये भी आपका नहीं होगा। आपका ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल सही होगा कि एक किसी कक्षा में शिक्षक की भूमिका है कि सीखने की विश्वसनीय स्थितियां जुटाना और शिक्षार्थियों को स्वतंत्र चिंतन के लिए सुविधा जो है वो देना। तो इसी के साथ हमारा आज का जो है ये सेट कंप्लीट होता है और सभी प्रश्न समाप्त होते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा, नए चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.